आज हम लोग जनसंचार माध्यम वेशय पर बात करने वाले हैं। आप सब लोग कहानी पढ़ते रहे हैं, आप सब लोग कविता पढ़ते रहे हैं, और भी नजानी कितनी सारी विधाएं पढ़ते रहे हैं। लेकिन आप जानते हैं कि भाषा जो अभिव्यक्ति भाषा में हम लोग करते हैं, वो कई और तरीके से भी किया जाता है, जैसे मीडिया हमारे सामने है, जनसंचार है, एक दूसरे से बात करने का जो माध्यम है, इसके जरिये हम लोग भाषा एक दूसरे तक अपने संदेश प कौन लोग काम करते हैं, इसके अंतरगत कौन-कौन से चीजें आ सकती हैं, इन पर हम थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं, जैसे अगर हम लोग आगे चर्चा करेंगे, इसके परिभार्षा पर बात करेंगे, इसके कौन से तत्व होंगे, संचार के कौन-कौन से प्रकार होते ह उन पर बात करेंगे जनसंचार की विशेश्चताओं पर बात करेंगे संचार के चर्चा करेंगे एक बात हम शुरू करने क्योंकि मीडिया अगर चाहे तो कुछ भी बदलाव ला सकती है हमारी भाषा हमारी कलम में वो ताकत है कि कि किसी भी तरह के बदलाव हम कर सकने में सक्षम होते हैं आप जानते हैं कि मीडिया अगर जनता को साथ लेकर चले तो कुछ भी कर सकने में सक्षम है प्रभाश जोशी से कहीं जुड़े हुए, यानि मीडिया का जनता से जनसंचार होता है, तो दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ये बहुत जरूरी है, साथियों अब हम लोग आते हैं इस विशय पर कि आखिर किनके किनके बीच में जनसंचार होता है, अगर पहले सोचें कि क्या आप एक दिन भी बिना बात किये रह सकते हैं, सोचिए तुझर ऐसा इसको, सोच के देखिए, कि अपने दोस्तों से इस पर चर्चा करके देखिए, क्या कोई ऐसा दिन बीटता है जिस दिन आप बिना बात किये रह सकते हों, बिना बात किये संभव ही नहीं है आपके लिए रह पा जरूरी नहीं है कि हम सामने वाले से बात करें जरूरी नहीं है कि मेरे साथ कोई हो बलकि हम उससे भी बात करते हैं अपने आप से भी बात करते हैं मैं खुद चुप हूँ अगर मान लिजे कभी-कभी लगता है कि व्यक्ति चुप है लेकिन चुप रहते वे भी वह हमेशा व तो आप यह भी देख सकते हैं कि दरसल अगर संचार ना हो अगर हम और दूसरे से बात न करें तो तो सच पूचिये तो हम रित हैं, हम जिन्दा ही नहीं रहेंगे, हमारा संभव ही नहीं है, जीवन ही संभव नहीं है, तो ये बहुत जरूरी सा एक हिस्सा बन जाता है, और अगर दूसरे शब्दों में कहा जाए, तो सभ्यता के विकास की शुरुवात ही, या उसकी जो प्र साध्यों से बात करें, तो हमने बहुत तरह के यातायात के साधन बनाए, हमने बहुत से और बहुत सी चीजे बनाई, तो धीरे धीरे अगर कहा जाए, तो सभ्यता के विकास की प्रक्रिया है, वो पूरी प्रक्रिया ही संचार की प्रक्रिया है, और अगर इसी अर्थ में अ टेलीफोन तो है ही हमारे पास रेडियो है हमारे पास टेलीविजन है हमारे पास इंटरनेट है हमारे पास बहुत से साधन है जिसकी जरिये हम संचार कर सकते हैं तो अब हमारा ये विकास इतना आगे आ चुका है इतना आगे बढ़ चुके हैं कि अब हमारे लिए ये बहुत ह आसान हो चुका है, जैकिन आसानी के साथ साथ ध्यान की डियाण रखीएगा जन्रावश से आसानी के साथ गांट की मुश्किले भी आती है तो इन मुश्किलों को भी हम बीच बीच में बात करते हुआ चलेगे पहले हम समझ लेते हैं आप ग्राफ साह देख रहे हैं, उस ग्राफ में बना हुए संचार के तट्व, संचार के तट्व कौन से होते हैं, पहले इसको हम लोग समझ लेते हैं, तो पहले तो देखिए, सुरोथ या संचारक, यानि मैं अगर मैं अपनी बात किसी तक पहुचाना चाहती हूँ, मैरी ब अगर मैं अपनी बात कहना चाहती हूं आप तक ले जाना चाहती हूं तो भाषा में कहूंगी निश्रित रुप से भाषा में कहूंगी लेकिन आप तक ले जाने के लिए मुझे संदेश त्यार करना होगा और संदेश को त्यार करने के लिए ये भी बहुत जरूरी है कि जिस तक मैं ले जा रही हूँ, जिस तक मैं अपनी बात कहने जा रही हूँ, मेरी भार्षा वो जानता हो, जिस तक जो रिसीवर है, जो प्राप्त करता है, उस रिसीवर तक मेरी भार्षा तभी पहुँचेगी, जब मेरी भार्षा वो जानता हो, यानि हमारे और उसके बीच भार तो कोई माध्यम तो होगा तो आज जो मैं अपना रही हूँ यह इंटरिनेट के जरीए भी आप देख सकते हैं और भी कई माध्यमों से देख सकते क्योंकि अब हमारा विकास काफी आगी हो चुका है चौत्हा प्राप्त करता यानि रेसीवर जिसको हम कहते हैं यारी जिस तक हम पहुचाना चाहते हैं, जैसे आप हैं, आप Receiver हैं इस वक्त, आप सुन रहे हैं, आप देख रहे हैं, तो Receiver आप हुए, तो आप प्राप्त करता हैं, आपको मुझे ये बात देनी है, बतानी है, आप तक मुझे अपनी बात पहुचानी है, तो जाहिर है कि म करा मैं ने इसके लिए कई प्रकृया अपनाई मैंने अपने संदेश को पहले पॉइंट आउट किया कि मैं क्या कहना चाहती हूँ अपसे फिर मैंने मेडिया चुना पिर मैं आ आप तक आई हूं और हिंदी में बात करी खिल संत्रिव होुइमि लोग आगे feedback पर हमने सरोत की बात की हमने संदेश की बात की हमने माध्यम की बात की प्राप्त करता की बात की और हम feedback की बात कर लेते हैं क्योंकि यह सारी चीजें बेकार हो जाएंगी यदि feedback नहीं मिलता है क्योंकि जैसे अगर मैं आप से बात कर रही हूं इस वक्त और आप तक मेरा संदेश पहुंचे और आप अगर feedback ना दे तो हमें बिलकुल भी पता नहीं चलेगा कि हमें अगला प्रोग्राम कैसा बनाना चाहिए हमें आप से कैसी बातें करनी चाहिए तो हमें feedback का होना बहुत जरूरी है फीड़बेक का मिलना बहुत जरूरी है लेकिन कई बार क सब्सक्राइब करने संदेश नहीं पहुँआता है यानि मेरे दिमाग में अगर चल रही है जाहें कि जो बात में आपसे और या तो कई बार मानसिक और कई वह सामाजी होता है हमारे समाज में जिस तरह की धारना चल रही है उस धारणा में अगर आप कोई नई बात लेकर करके आ जाते हैं तो वह समझने लायक अभी हमारा पाठक दर्शक तैयार नहीं है, रिसीवर तैयार नहीं है, प्राप्तकरता तैयार नहीं है, तो ये स्थिती भी शोर का कारण होती है, यानि दूसरी तरह की और शो है कि किस तरह की चीजे हमें घेरे हुए हैं, तो ये एक तो सामाज, दूसरी बात और भी कई तरह के शोर हो सकते हैं, उनको भी आप जानने की कोशिश करिएगा, तो इन कारणों से हम सही ढंग से अपने संदेश को अपनी बात को नहीं पहुँचा पाते हैं, एक और बात ह संदेश करता और संदेश देने वाला, यानि जो स्रोत है, जो भेजने वाला है और जो प्राप्त करता है, इन दोनों को भाषा तो आनी ही चाहिए, साथ में भाषा लिखनी पढ़नी भी आनी चाहिए, यानि बिना लिखे पड़े हम कुछ भी नहीं भेज पाएंगे और न आता हो, एनकोडिंग करना नहीं आएगा तो हम शायद वहां नहीं पहुँच पाएंगे, साथियों अब इसके बाद अगर मैं थोड़ा सा एक शब्द में कहूं आपके सामने कि जिसको कहा जाए कि संचार एक्च्वली अनुभाओं की साज्यधारी है, अगर मेरे अनुभ संचार के आखिर कारे क्या होते हैं, कौन-कौन से कारे होते हैं, किन-किन तरह के कारे को संचार कहा जा सकता है, संचार के प्रकार कौन-कौन से होते हैं, इन पर भी हम आ जाते हैं, एक तो होता है सांकेतिक संचार, जैसे अगर मैं आप से संकेतों में अपनी बात कहूं, त आप तक मेरी बात पहुंच गई दूसरी बात मौखिक और अमौखिक दोनों चाथ सा चलेगा यानि मैं कुछ नहीं बोलूं आपसे फिर भी मैं हाथों से इशारा करूँ मैं अपने जेस्टर से कुछ बात कहूं तो वह अमौखिक होता यानि जेस्टर से जो बात कहीं जाती ह वह भी कहीं न कहीं आप तक पहुंच रही है तो एक तो दूसरा अगर देखा जाए तो यह भी होता है अगर तीसरी बात में कहुं तो मौकिक और अमौकिक के साथ अंतह बयक्तिक संचार भी होता है यानि जैसा मैंने अभी शुरू में ही कहा कि जैसे मैं अपने से जो हम बात कर रहे हैं या आप अपने से जो बात करते हैं वह अंतह वयक्तिक संचार है जो आप खुद से ही बात कर रहे हैं खुद से ही आप सवाल कर रहे हैं, खुद से ही जवाब कर रहे हैं, अंतरमन्थन कर रहे हैं, विचार विमर्ष कर रहे हैं, खुद से ही, तो वो भी अंतह वयक्ति के एक तरह का संचार होता है, और अगर अगला देखा जाए तो समूह संचार, जैसे हम लोग गुरूप डिस क्रिशन हो गया तो वो समूज संचार हो गया और सबसे बड़ा जो रोल है जिस पर हम आज चर्चा कर रहे हैं वो है जन संचार जन संचार में एक बड़ी बात क्या होती है कि जो हम जिस से जिस जनता के साथ मेरा संचार हो रहा है जिन आम लोगों के साथ मेरा संचार हो रहा ह हम उसे जानते नहीं हैं, हमारा सीधा कोई संपर्क नहीं है, उसे जानते नहीं हैं, उसकी रुचियों को भी नहीं जानते हैं, उसका कुछ भी क्या पसंद है, कौन सी भाषा जानते हैं, कई बार यह भी नहीं जानते हैं, किस तरह की सोच रखते हैं, यह भी नहीं जानते हैं तो इसलिए जनसंचार बहुत मुश्किल भी इस मायने में होता है कि इसके लिए एक पूरा का पूरा तंत्र हमारे सामने होता है क्योंकि बिना उसके काम नहीं चल सकेगा और वो तंत्र में बहुत सारे लोग होते हैं जो इसके लिए काम करते हैं यानि सीधे सीधे जो मैं कहन चाहती हूं वो आप तक सीधे सीधे पहुंच जाए इसके लिए मुझे काफी तैयारी करनी पड़ती है आपको खुब तैयारी करनी पड़ेगी और उन तैयारियों से जब तक आप नहीं गुजरेंगे तब तक आप नहीं कर पाएंगे तो जन संचार के कारियों पर पहले तो हम लोगों को यह सोचने की जरूरत है कि कैसे इसके प्रकारों के साथ साथ यह कौन-कौन से काम हो सकते हैं जन संचार के कारियों को समझने से पहले मैं आपके सामने एक छोटा सा पिक्चर रख रही हूं उसमें आख संचार के कारियों में हम किसी से कुछ मांगते हैं उससे मांग के किताब ही मांगी हमने तो किताब हासिल करना ये भी मैंने संचार से ही किया अगर मैं किसी को नियंतर जैसे अगर मान लीजिए पिता या पुत्र है या माँ बेटे हैं बच्चे हैं तो हम किसी को सिखा रहे हैं कुछ बता रहे हैं कि नहीं गिलास का ये कप कहां रखनी चाहिए ये गलास कहां रखना चाहिए तो ये भी बता रहे हैं तो ये नियंतरित करना हुआ किसी के सभाव को नियंतरित करना हुआ किसी के अबिवेक्ति हम लिखकर भी कर सकते हैं ये अबिवेक्ति हम बोल कर भी कर सकते हैं और मीडिया कोई भी ले सकते हैं आज तो हमारे सामने मुठी में ही वो मेडिया है मोबाइल में ही सब कुछ है तो इस तरह से हम अगर देखें तो सामाजिक संपर्क के लिए भी हमें संचार क प्रयोग अपसर्फ हम अपनी समस्याओं को बताने के लिए भी करते हैं जैसे मालीजी आप कहीं फंस गए हैं आप नदी में कहीं फंस गए हैं मालीजी तो चिला कर आप बुलाएंगे किसी को ऐसा कई बार आपने देखा है कई बार कहानिया सुनी है कि कोई फंस गया है और हम संचार को किसी वस्तु विश्य के प्रति प्रतिक्रिया व्यक्त करने के लिए भी करते हैं जैसे आपने कोई किताब पढ़ी और किताब पढ़ करके आपको लगा कि यह तो बिल्कुल बेकार किताब है तो आप उसकी प्रतिक्रिया उसकी रिपोर्ट लिखकर उसकी रिव्य अध्यापक हैं तो अध्यापक की भूमिका में विद्यार्थी हैं तो विद्यार्थी की भूमिका में रहने के लिए भी हम संचार का प्रयोक करते हैं अब हम देखें इसी संचार को यह तो व्यक्तिगत्था दो और दो लोगों के बीच लेकिन अगर हम जनता के साथ करना चा विजन है। आप इंटरनीट देख रहे हैं, कई सारे चैनल देख रहे हैं, कई सारे तरीके से आपके पास सुचनाएं पहुँच रही हैं, तो आप जरूर देखियेगा, कि क्या इन में से सारी बातों को फॉलॉव कर रहे हैं ये हमारा एक तरह से इस पर अंकुष लगाना ये भी आपका काम है आप एक नागरिक हैं इस देश के तो बहुत जरूरी है ये जानना कि क्या हो रहा है सूचना देना अगर ये उसका काम है जनसंचार का कि सूचना देना ठीक है ये तो हर कोई कर रहा है कि जो अब बाकाइदा बना हुआ है और उस गायडलाइन को कोई भी फॉल्म नहीं करता है तो हमारा करतम हो जाता है कि हम सवाल उठाए उठाए और ऐसा अक्सर हो रहा है रहा है इसलिए आप द्यान देजिएगा शिक्षित करना किसी को शिक्षित करना भी इसका उदेश्य है कि शिक्षित करना मतलब केवल अध्यापक का काम नहीं होता है ये मीडिया का भी काम होता है अख़बारों का भी काम होता है तो मीडिया ये काम भी करती है किसी ने किसी जरिये से और जो भी बात हम बताना चाहते जैसे माली बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ या इस तरह की चीजें जो आप अक्सर सुनते हैं इसको ये जो नारे हैं इसके जरी हम सिक्षित ही तो कर रहे हैं लोगों को तो ये भी काम है उसका मनोरंजन करना तो है ही है फिल्म में आप बाकाइदा देखते हैं नाटक देख है कि आखिर हम जो करने जा रहे हैं जैसे अगर मान लेजिए कोई अखबार अपना एक एजन्डा तय करता है कोई समचार प्रस्तोता अपना एजन्डा तय करता है या जो कुछ भी हम करने जा रहे हैं वो अपना एक एजन्डा तय करके चलते हैं कि हमें यह काम करना है जैस तो ये भी काम है उसका निगरानी करना और फिर ये भी देखना कि जो कुछ चल रहा है जो कुछ प्रस्तुत किया जा रहा है वो ठीक है भी कि नहीं और समाज में भी देखा जाए कि समाज ठीक में जो कुछ चल रहा है उन बातों को भी देखना साथ में जो संस्थाएं तरह रखी हैं अगर राजनीतिक संस्थाइं भी हो सकती हैं सामाजिक संस्थाइं भी हो सकती हैं तो उन राजनीतिक संस्थाओं या शैक्षिक संस्थाओं पर नजर रखना ये भी काम है मेडिया का क्योंकि वो जरूर देखे कि हां क्या हो रहा है कहां सही हो रहा है कहां गलत हो र रखना, आमजनता के सामने लियाना भी जन संचार की भूमी का है और फिर विचार बिमर्श के मंच एकठा करना भी उसका काम है। तो ये कुल मिला करके बहुत से कामों में जन संचार के कामों में यह सारी चीजे आती हैं. अभी हम लोग जन संचार माध्यमों के विकास पर भारत में कब कैसे हुआ इस पर चर्चा कर रहे हैं। तो आप पहले सोच लिजए आपके मन में जरूर आ रहा होगा कि आधुनिक काल में ही हुआ होगा जनसंचार मादे मुखा विकास क्योंकि आधुनिक काल में हमारे पास छापे खाने का विकास होता है, प्रिंट मीडिया आता है, लेक्ट्रोनिक मीडिया आता है, तो आपको लगता होगा कि हम लोगों ने शायद उसी समय से शुरुआत की होगी, लेकिन ये बिल्कुल सच पूरा नहीं है, आप ध्यान देजिए, पीछे जाईए जरा थोड़ा, आप घर में भी ह मेशा सुनते होंगे कि नारद मुनी को सबसे पहला समाचार वाचक कहा जाता है, वो तो समवाद सेतु थे, समवाद के पुल थे, किसके बीच? धर्ती और देवलोग के बीच, धर्ती की सारी कथाएं, कहानियां वो जाकर के देवताओं को सुनाते थे, तो ये भी एक तरह क समचार ही हुआ, समचार देना ही हुआ, एक तरह का संचार ही हुआ, तो अगर हम उनको पहला माल लेते हैं, और अगर आगे आते हैं, माल लिजे जहां राजा थे, बाशा थे, दरवार था, तो उन दरवारों में भी कहीं न कहीं बाकाइदा कोई न कोई एक समचार वाचक ह वो जाकर के अपनी बातें बताता था जनता को सारी सूचनाई देता था बादशाह की तो बादशाह क्या कह रहा है राजा क्या कह रहा है उसकी सारी सूचनाई देता था उसके साथ ही जो जरूरी सूचनाई होती थी वो शिला लेखों पर लिखे जाते थे आप इतिहास जब जाता था तो ऐसा नहीं बलकि बाद में चल करके तो दर्बारों में बाकाइदा एक ऐसा व्यक्ति ही मुकरर कर लिया गया एक ऐसा व्यक्ति ही रख लिया जाता था जो ये काम ही करता था समाचार उनका कच्छी स्याही का उस समय विकास हो चुका था तो वो लिखने लगे थे बहुत सारे लोकनित और लोक गायन काफी प्रसिद्ध है उनके आप नाम जानते होंगे और उसके पहले थोड़ा समय वो भी बता दूँ आपको याद दिला दूँ आप चित्र देख रहे होंगे कि जो गुफाएं हमारी हैं उन गुफाओं में हम चित्रों के माध्यम से चित करना चाहते थे वह कहीं यकभी कभी गुफाओं में भी लिकार करते रहते थे शिलाकों का मैंने जिक्र किया था और अभी मैं इनको ने इES और आज बेत अब लिख यानि यह भी कहीं नाustra से सिदा होगे हम लोग से संचार के माध्यम चाने ममत्नों से सीधा सीधे educate जानते हैं इसके साथ ही जिसको मैं अभी बात कर रही थी आपसे कि लाउनी या जो हमारे लोकनिते हैं लाउनी हुआ या फिर नोटंकी हुआ जात्रा हुआ या फिर कथा वाचक बाउल हुआ सांग हुआ रागनी हुआ तमाशा हुआ यह सारे जो मनुरंजन के हमारे साधन थ थे इन लोक नित्यों के माध्यम से भी हम कई बार जनता को शिक्षित करने की कोशिश करते थे आप उनकी कहानिया सुन ले जिए तो ज्यादा तर वो कहानिया जनता को शिक्षित करने वाली होती थी तो ये भी हमारे पास एक माध्यम के रूप में हुआ करते थे और बहुत ब जाए प्रिंट माध्यम शुरुवात हुई तो बहुत सारे पत्र पत्रिकाएं भी आ गई आपको पता होगा बहुत सारी पत्र पत्रिकाएं हमारे हाँ आज भी है और पहले भी एक समय में जब खास्तोर से जब आधुनिक जो हमारे आजादी की लड़ाई लड़ी जा रही थ उस आजादी की लड़ाई में पत्र पत्रिकाओं की भूमिका बहुत एहम थी आजादी की लड़ाई में बहुत से पत्र पत्रिकाओं ने बहुत बड़ी भूमिका आदा की बलकि गांधी जी को तो हम लोग सबसे बड़ा पत्रकार मानते हैं क्योंकि गांधी जी ने बहु और अंग्रेजों के खिलाब जो कुछ भी कहना होता था उस पत्रिका के माध्यम से कहते थे तो ऐसे बहुत तमाम पत्र-पत्रिकाएं और बहुत से पत्रकार आए आप देखेंगे कि पराड करजी का नाम आपने सुना होगा तो बहुत से ऐसे भारतेंदु हरिष्चंद जो जिनको आप पढ़ते हैं जिनकी रचनाई आप पढ़ते हैं तो भारतेंदु हरिष्चंद की खुद पत्रकार रहे हैं तो पहले के बहुत से साहितिकार बहुत से कवी बाकाइदा पत्रकार भी रहे हैं तो पत्र-पत्रकाएं उस जमाने में बहुत सी मशुहूर थी कुछ कुछ आप देख सकते हैं मैंने इस कोलाज की तरह से प्रसुत किया है कि 1947 का जो पत्र था इसकी कटिंग मैंने उपर लगाई हुई है आप देख लीजिए अपने आप में थ्रिल पैदा करता है अगर हम देखते हैं तो ऐसा लगता है कि कितना रोमांच सा होता है कि आखिर ये उस दिन का है जिस दिन हम आजाद हुए जिस दिन भारत आजाद हुआ तो ऐसे बहुत अ सफल तो ये सब शिर्शक उस दिनों लगा करते थे और विशाल भारत जैसा एक पत्र था सरस्वती था जिन्हों ने ये पत्र ऐसे थे जिसने बाकाइदा स्वतनत्रता की लड़ाई में एहम भूमिकादा की इनके लेखों ने एहम भूमिकादा की तो काफी खुद तिलक भ अखिला अख़बार हमारे यहां जो प्रकाशित हुआ वो 1780 में प्रकाशित हुआ बंगाल गजट के नाम से अंग्रेजी में कोलकाता से आप सब जानते हैं तो कोलकाता से अंग्रेजी में ये अख़बार सबसे पहले प्रकाशित हुआ उसके बाद ही उद्दंत नाम का जो पत्र हिंदी में प्रकाशित हुआ आप देखिएगा उद्धंत मारतंट नाम से वो 1926 में प्रकाशित हुआ और उद्धंत मारतंट में मारतंट को भी आप देखेंगे कि कलकाता से ही प्रकाशित हुआ यह भी एक महत्यपुन बात है तो यानि उस समय एक तरह से ज वहां पर हो रहा था मीडिया की वहां शुरुआत हो रही थी अख़बार आ रहे थे तो इन अख़बारों की उस समय शुरुआत हुई थी अब हम थोड़ा सा आने की कोशिश करते हैं दूसरे विश्यों पर लेकिन इसके पहले मैं थोड़ी सी आपके साथ चाहूंगी कि गति हमारे पास कई लोग हिंदुस्तान है हिंदी का नौ भारत टाइम से हिंदी का और आप अमरित प्रभात नाम से उस जमाने में जो निकलता था वो उसको भी कई रूपों में आप आज पाएंगे राश्टी सहारा हमारे सामने मौजूद है दैनिक जागरण हमारे सामने इंडिया तुडे हमारे पास मौजूद है तो ऐसी बहुत सारे पत्र पत्रिका है जो आज निकल रही है उनमें से कोई भी एक ले लिजे पत्र कोई ले लिजे तो उसके पत्रिका के बारे में 300 शब्दों में कोई टिपणी लिखिए लेकिन उसमें उस टिपणी में कुछ बात भी होनी चाहिए जैसे उसकी खूबियां क्या है जैसे मैंने हमने कई सारी बाते आप से शेयर की उनमें से यह भी देखिए कि क्या हुआ अपनी भूमिका को अदा कर रहा है कि नहीं कर रहा है क्या जो रोल बताए गये हैं जो पूरा का पूरा ले रहा है कि नहीं ले कि आपका पसंदीदा अखबार पत्रिका आपको सूचना शिक्षा और मनोरंजन देता है इन बातों पर भी गौर करिएगा और यह जरूर लिखिएगा तो आप पाएंगे कि केवल अखबार के बारे में अभी आपको जानकारी नहीं होगी बल्कि अखबार के साथ साथ समाज के बारे में भार्षा के बारे में कैसी भार्षा लिखी जा रही है कैसे शीर्षक दिये जा रहे हैं और उससे कहीं ने कहीं भार्षा प्रियोगों के बारे में आपको जानकारी हासिल होगी काफी फायदा होगा उससे और कैसे कौन सा शब्द माइने रखता है कौन सा शब् बिरूरी वह स्वतंत्र हो रहें उन पर कोई अंकुष नहों लेकिन कम से कम कुछ तो नियमावली हो ऐसा नहों कि और समवेदन शील भाषा लिखकर वह सामने वाले को दुखी कर दें नाराज कर दें आप जानते हैं कि आज कल बहुत से ऐसी चीजें बहुत से खबर आप सुन कि जोनते होंगे देखते होंगे आपका ध्यान जाता होगा कि कैसी चब्दावली कैसी और समवेदन शील सब्दावली का प्रियोग किया जा रहा है उन पर हमें ध्यान देना चाहिए गौर करना चाहिए जैसे अभी फिल्हाल में किसी एक्टर के मृत्व पर जो देनी जरूरी थी उन सुचनाओं से क्या होने वाला था क्या होता तो यह बहुत सी चीजें हैं जिन पर हमें गौर करने की जरूरत है चलिए हम अब इसके साथ ही अब थोड़ा सा आगे आते हैं और यह जानने की कोशिश करते हैं कि पहला जो हमारा रेडियो है अगर हम रेड जने में जब उनको काम्याबी होई तो रेडियो का आवश्कार किया लेकिन यह बाहर की दुनिया में भारत में हमारे हाँ नहीं उस समय नहीं शुरूरात होई भारत में बहुत बाद में शुरूरात हुई और भारत में आप आएंगे कि 1921 में मुंबई में टाइम्स ओफ इंडिया ने डाकतार विभाग के सहयोग से पहला संगीत कारिक्रम प्रसारित किया और 1936 में बिधिवत All India Radio की स्थापना हो गई थी और आजादी के समय तक देश में कुल नौ रेडियो स्टेशन खुल चुके थे लखनव, दिल्ली, कलकत्ता, मद्रास, तिरुचिरपल्ली, ठाका, लाहौर, पेशावर, बहुत से हमारे सामने स्टेशन, रेडियो स्टेशन खुल गए थे और इन रेडियो स्टेशनों ने बड़ी भूमिका अदा की, हमारे देश में 96 प्रतिशत जनता के बीच आकाशवानी पहुंसती है, आकाशवानी का दाएरा इतना फैला तो FM के बाद से तो आप आएंगे कि हमारी जनता, आम जनता हर व्यक्ति के पास वह पहुंच गया है, तो FM की बहुत बड़ी भूमिका रही, रेडियो ने जो शुरुआत की थी, बीच में रेडियो काफी एक कह सकते हैं कि थोड़ा पर्दे के पीछे चला गया था क्योंकि टीवी और बाकी और माध्यम जादा महत्यपुण हो गये थे, लेकिन बाद में जब से FM आया, फिर से रेडियो की भूमिका को लोग समझने लगे हैं और रेडियो को अहम मानने लगे हैं, आज भी रेडियो मैं समझती हूँ कि दृष्य माध्यमों की तुल्ला में आज भी हमें कहीं एकांत होकर के सुनकर के कोई चीज़ें ज्यादा अच्छे से समझ में आती हैं वो ज्यादा महत्यपुण भी होती हैं और कहीं भी पहुँचाई जा सकती हैं उनके लिए बहुत जरूरी नहीं के नेट की जरूरत हो तो कहीं भी पहुँचाई जा सकती हैं तो रे टेलिविजन की शुरुआत जिस तरह से हुई हमारे देश में 15 सितंबर 1969 को युनेसको ने एक शिक्षा संबंधे कारिक्रम की शुरुआत करने के लिए ही ये योजना बनाई थी और उसने टेलिविजन की शुरुआत हमारे हाँ शुरू की लेकिन उस समय काम उसका था उसकी भूमिका थी शिक्षित करना ही हमारा उद्देश था और शुरुआत जो हुई टीवी सेट लगाए गए कुछ-कुछ दिल्ली के आसपास के दो गाहों में टीवी सेट लगाए गए और दो सो लोग करीब उसको देखते थे हपते में एक दो बार दिखाया जाता था एक एक गंटे के लिए लेकिन 1965 में जब भारत आजादी के दिवस था 15 अगस्त तो 1965 के आजादी के दिवस फिर से इसकी बाकाइदा शुरुआत हुई लेकिन तब भी बहुत जादा पड़े स्तर पे शुरुआत नहीं हुई टीवी कारिकरम दिखाये जाने लगे रोज एक घंटे लेकिन बहुत जादा नहीं 1976 में आकाशवाणी का हिस्सा ही छीहतर तक रही लेकिन बाद में जब स्वतंत्र उससे हो गया यह दूर दर्शन तो उसने एक अहम भूमिका शुरू की 76 में अलग हुआ 84 में इसकी रजब जैनती मनाई गई लेकिन आप जानते हैं कि यह सब कुछ कब ज़्यादा शुरू हुआ जबकि इसमें प्राइवेट यानि कि कुछ ऐसे चैनल आए जो स्वतंत्र चैनल है जो सरकारों से सीधे सीधे जुड़े हुए नहीं है जो सरकारी यानि एक तरह का कारिकरम शिक्षा संबंधी कारिकरम क्रिशी संबंधी कारिकरम ही नहीं रहा बलकि मनुरंजन संबंधी कारिकरम और कई तरह के तकनीकी विकास भी इसमें हुए तो कई तरह के जब यह चुड़वात हुई लेकिन इस तकनीकी विकास के साथ साथ इसके आरे चैनल आए वैसे वैसे आप आएंगे कि हमारा अंकुष भी नहीं रहा आप कई बार ऐसी चीजें भी आपके सामने आती रहें जो आपके लिए शायद महत्तपुन नहों आपको देखना जरूरी नहों ऐसी चीजें भी आए अब शुरता के सामने दर्शक के सामने सवाल यह हुआ कि हम क्या लें क्या चुनें उसमें से कौन सी चीजें हमारे लिए जरूरी हैं कौन सी चीजें गयर जरूरी हैं तो यह एक एहम भूमिका हमारी हो गई उस समय यानि आपका विवेक बहुत माइने रखता है किसको हम देखें किसको नहीं देखें कब चैनल शुरू की बीच जब चुनाव हमारे लिए मुश्किल होता है तो अब हम को जरूरत इस बात की होती है यह देखना जरूरी हो जाता है कि क्या यह कारिक्रम जो आ रहे हैं इन कारिक्रमों में हमारे लिए हमारे देश के लिए कितना एहम बातें कही जा रहे हैं इस चुनाव का एक आध करता है तो यह भी बहुत जरूरी है तो अब हमारा ज्दा रोल यह हो जाता है लो कोई गाइड लाइन्स मेडिया के लिए बनाए गए हैं जो कोई भी उसकी अवहेलना करता है वो निश्चित रूप से उसका उद्देश केवल ब्यावसाइक है केवल पेशा है तो ब्यावसाइक रूप केवल आगे न बढ़े इसके लिए हमें सचेत होना एक नागरी के रूप मे एक विद्यार्थी के रूप में हमें सचेत होना बहुत जरूरी है हमें हर कोई कुछ भी नहीं दे करके जा सकता है आप जानते हैं कि कई बार दस चैनल पे अगर आप एक ही बात देखते हैं तो आपके विचार को कैसे पॉलिटेट कर रहा होता है कैसे प्रदूशित कर रह होता है आपको पता है आपकी राय धीरे धीरे वैसी बनने लगती है तो आप ध्यान रखिएगा आप अलग-अलग विचारों को जानिए अलग-अलग बातों को जानिए तब आप तैकर पाएंगे कि उनमें से क्या सही है क्योंकि एक ही विचार जानने पर आपके पास कोई आप्शन ही नहीं है विकल्प ही नहीं है तो विकल्प के लिए जरूरी है कि बहुत सी चीजों को देखा और समझा जा अभी बहुत सी बातें जो हम लोग कर रहे हैं उनमें जनसंचार माध्यमों के कई माध्यमों की बातें भी कर रहे हैं जैसे अभी हमने टेलिविजन की बा बहुत मेहत्यपूर हो गया है साथियों आप इस बात को बहुत गोर से तुनिए गा ध्यान की हमारा बिवेख कैसे हमारे लिए मैं कैसे हमारे नहींद करें गए अप सदितिहां की थिरी हमारे दमाग पर कैसे व अंकुष्ट करते चले चा रहें हमारे दिमाग को कोई अपने वश में कर ले ऐसा हम होने नहीं देंगे तो साथियों मैं आपसे उमीद करती हूँ कि आप जैसे लोग इस बात को ध्यान से सुन रहे होंगे समझ रहे होंगे और जनसंचार माध्यमों पर विचार करते हुए इन बातों को जरूर ध्यान देजिएगा और और बहुत स माध्यम है उन पर हम अगली बार चर्चा करेंगे